जय हिंद। देखिए रेलवे आरआरबी की एक गलती की वजह से तीन लाख अस्सी हज़ार लड़कों को उनका एग्ज़ाम देने से रोक दिया गया। इतना नौटंकी हो गया है इन लोग का। अब एक एक चीज़ समझिए। 2019 में नोटिफिकेशन निकाला जाता है कि हम आप लोग के वैकेंसी के लिए लगभग सैंतीस हज़ार पोस्ट की वैकेंसी निकाली गई। वो एग्ज़ाम कब लेगा पता ही नहीं चला तो 2020 में प्रोटेस्ट किया गया। 2020 के इस प्रोटेस्ट के बाद 2021 में एग्ज़ाम कंप्लीट हुआ। एग्ज़ाम लिया तो फिर रिज़ल्ट नहीं दिया, फिर प्रोटेस्ट करना पड़ा तो अभी जाके वो इसका रिज़ल्ट दिया है। और रिज़ल्ट में तीन लाख अस्सी हज़ार लड़कों को पीछे ढकेल दिया गया। कहा गया कि 20 गुना रिज़ल्ट देंगे, जबकि 11 गुना ही रिज़ल्ट है। 20 गुना रिज़ल्ट नहीं है। लगभग अब इस एक एक करके हम लोग इसको समझते हैं, ध्यान से समझ। रेलवे का जो अपना कहना है, हम आरआरबी बिहार में दो दो आरआरबी है, आरआरबी मुजफ्फरपुर और आरआरबी पटना। दोनों के चीफ से हम बात किए, उनका जो कहना था, हम पहले आपको उनके बारे में बात रख देते हैं। उनका क्या कहना है? देखिए, उनका कहना है कि हम लोगों ने चार उपलब्धियाँ हासिल की। उनकी चार उपलब्धियाँ सुन लीजिए। उन्होंने फेयर एग्ज़ाम कंडक्ट कराया है बहुत अच्छा से। सिंगल एग्ज़ाम करा दिए अलग अलग टाइप के सात सात कैटेगरी के एग्ज़ाम का एक ही सिंगल एग्ज़ाम करा दिया। एक कैंडिडेट को अब ये एक ही जॉब देंगे, दो नहीं दे पाएँगे। पहले ऐसा हो जाता था, दो ले लेता था, एक को ज्वाइनिंग करता था, एक खाली छोड़ देता। और इन्होंने पहले दस गुना ही रिज़ल्ट होते थे। इनका कहना है कि हम लड़कों की भलाई के लिए बीस गुना रिज़ल्ट दिए। ये इनका कहना है। ये आरआरबी का कहना है। उनका कहना था कि जब आप स्टूडेंट को बताएँगे कमियाँ तो हमारी अच्छाइयाँ भी बता दीजिए। हमने उनकी अच्छाइयाँ बता दी। अब इनकी अच्छाइयों का हम लोग थोड़ा सा विश्लेषण करते हैं। चलिए भैया, आपने फेयर एग्ज़ाम कराया। 2019 का वैकेंसी 2024 में फाइनल कराएँगे। इसको भी अगर फेयर कहा जाता है तो अभी अच्छी बात है, ठीक है। इसमें हम कुछ क्वेश्चन नहीं करें। इनका कहना है कि हमने सिंगल एग्ज़ाम कंडक्ट कराया। आप में से जो पढ़े, जो नहीं पढ़ा लिखा है, वो भी समझ सकता है कितनी बड़ी गलती किया गया। देखिए, इसमें गड़बड़ी क्या हुआ है। टोटल सात अलग अलग लेवल के एग्ज़ाम थे, जिसमें कुछ एग्ज़ाम ग्रेजुएशन के लेवल के थे और कुछ इंटरमीडिएट यानी टेन प्लस टू का था। रेलवे का कहना है कि हम दोनों का एग्ज़ाम एक जैसा करा लिए हैं। अब आप ही बताइए, सिंगल पेपर लीजिएगा तो और उसमें आप कहिएगा कि ग्रेजुएशन का भी लड़का भर बैठेगा और इंटर का भी लड़का बैठेगा तो एक जो आदमी नहीं भी पढ़ा लिखा है ना, उसको पता चलेगा कि नहीं, ग्रेजुएशन वाला जो है वो एग्ज़ाम में अच्छा कर जाएगा क्योंकि सिंगल पेपर है। अब एक किसी एक रेस में आप गाय को दौड़ाइए, उसी रेस में घोड़ा को दौड़ाइए तो जेनुइन घोड़ा जीत जाएगा। ग्रेजुएशन है, तीन साल आगे है। हमने उनसे यही पूछा कि सर क्वेश्चन का लेवल आप किस हिसाब से सेट किए थे? तो उनका कहना था क्वेश्चन लेवल मेरा ग्रेजुएशन लेवल का था। तो हम उनसे यही कहें कि सर आप तो जब अगर क्वेश्चन लेवल ग्रेजुएशन का है तो इंटर वाला कैसे उसको सॉल्व कर पाएगा? तो उनका कहना नहीं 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 गलती हो गया, हमारा जो क्वेश्चन लेवल था वो इस लेवल का था, इंटर वाले लेवल का था यहाँ पर। अभी बताइए, दुनिया का पहला एग्ज़ाम है कि क्वेश्चन लेवल है इंटरमीडिएट के लेवल का, उसमें इंटरमीडिएट का भी लड़का बैठा है और ग्रेजुएशन वाला भी बैठा है। अब बताइए किसको फ़ायदा होगा? हर हाल में ग्रेजुएशन वालों को फ़ायदा हुआ है और इस ग्रेजुएशन वालों को एक साथ दो दो सीटों पर क्वालिफाई कराया गया है।
दो दो चार चार सीटों पे क्वालिफाई कराया गया है। कहा गया है कि तुम ग्रेजुएशन के नाते तो तुम क्वालिफाई हो ही, और इस नाते भी तुम क्वालिफाई हो। तो पहला यहाँ पे देखिए जो इन्होंने कहा है कि सिंगल एग्ज़ाम लिए हैं, उस सिंगल एग्ज़ाम में केवल और केवल फ़ायदा ग्रेजुएशन वालों को पहुँचाया गया। तीन लाख अस्सी हज़ार इंटरमीडिएट के लड़कों को एग्ज़ाम देने से रोक दिया गया है सीबीटी टू एग्ज़ाम। इनका पहला सेकंड वाला ये तो समझ गए, तीसरा समझिए क्या है, इन लोग का दिमाग लगाना है, सुनिए ध्यान से। गजब गजब तो ये लोग दिमाग लगाता है लोग। इनका कहना है कि पहले क्या होता था, इन अगर अगर अलग अलग एग्ज़ाम लिया जाएगा तो क्या होगा। यहाँ हो गया एक ग्रेजुएशन। इनका कहना है कि जब कभी भी ग्रेजुएशन का फॉर्म अलग आता था, ग्रेजुएशन का जो एग्ज़ाम थे रेलवे में उसका फॉर्म अलग आता था, जो इंटर लेवल का था उसका अलग आता था। इनके हिसाब से कहना था कि कोई लड़का था जो ग्रेजुएशन में भी पास हो गया, इस लेवल के एग्ज़ाम में भी स्टेशन मास्टर बन गया और इंटर लेवल वाले में भी पास हो गया, ठीक है। तो वो क्या करता था लड़का कि ग्रेजुएशन वाला नौकरी कर लेता था जो इस लेवल पर है स्टेशन मास्टर, और उसको छोड़ देता था तो खाली रह जाता था। तो भैया ये खाली रहता था रेलवे की बेवकूफ़ी से। बेवकूफ़ी कैसे, मान के चलिए कि इसमें कट ऑफ़ गया था 82 82 नंबर और इसमें कट ऑफ़ गया था 86 नंबर। तो जो लड़का ग्रेजुएशन किया, ग्रेजुएशन का एग्ज़ाम दिया, 86 नंबर हो गया, स्टेशन मास्टर बन गया सपोज़, और उसने इंटर लेवल वाला भी दिया, उसका 82 नंबर आया, इसमें भी पास हो गया, तो उसको कोई एक नौकरी करनी पड़ेगी, तो वो उसने कर लिया ग्रेजुएशन लेवल वाली नौकरी को। तो ये खाली कैसे रह गया? रेलवे ने कभी वेटिंग लिस्ट इसका निकाला ही नहीं। भैया 82 नंबर कट ऑफ़ गया था, इसके नीचे 81 वाला कई लड़के होंगे, 80 वाले होंगे, 79 वाले होंगे। जब आपको पता चल गया कि सेम लड़के हैं, इसने यहाँ ज्वाइन कर लिया, तो कहिए कि ठीक है भैया हम तुम्हारे से नीचे वाला जो है वेटिंग लिस्ट वाला उसको कंफर्म करके उसको जॉब दे देंगे। रेलवे ने कभी वेटिंग लिस्ट नहीं किया यहाँ पर, इस वजह से ये गड़बड़ हो गया। तो ये यहाँ कौन सा समझदारी कर रहे हैं?